नमस्कार साथियों, स्वागत है दोस्तों आप सबका आज के इस शानदार वीडियो में। दोस्तों अगर आपका घर पुराना हो चुका है, आप उसको रेनोवेट करना चाहते हैं या फिर रिपेयर करना चाहते हैं, तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए डेडिकेटेड है। दोस्तों दोस्तों हम में से ज़्यादातर लोग जब भी हम अपने घर को रिनोवेट करना चाहते हैं या फिर रिपेयर करना चाहते हैं तो हम बैंक से लोन लेते हैं। पर दोस्तों जब भी हम बैंक से लोन लेते हैं, हम जब उस लोन को जब रिपे करने जाते हैं तो अगर आप ठीक से कैलकुलेशन करेंगे तो आपको ये देखने के लिए मिलेगा कि जब आप अपने लोन को रीपे करेंगे तो लगभग आपका इंटरेस्ट सब मिला के लगभग टू टाइम्स हो जाता है दोस्तों आपका पैसा। यानी कि मान लीजिए आपने बैंक से दस लाख रुपए का लोन लिया या फिर पाँच लाख रुपए का लोन लिया है, तो जब आप उसको रीपे करेंगे तो लगभग आठ नौ लाख रुपए हो जाता है दोस्तों। इसलिए दोस्तों ज़्यादातर लोग हिचकिचाते हैं बैंक से लोन लेने के लिए। पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने एक जुगाड़ लेके आए हैं जिसके चलते हम आपको ये बताएंगे कि किस तरह से आप अपने रिपेयर के होम लोन को ऑलमोस्ट इंटरेस्ट फ्री कर सकते हैं दोस्तों, और इससे आप बहुत सारा पैसा सेव कर सकते हैं और इस पैसे को कहीं पे इन्वेस्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो इससे पहले कि हम ये देखें कि आप अपने घर को रिपेयर करने या फिर रिनोवेट करने के लिए जो पैसा सेव करने वाले हैं, मतलब ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको ज़ीरो इन्वेस्टमेंट में आपको अपना होम लोन यानी कि रिपेयर लोन मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये किस तरह से करेंगे, इसका क्या प्रोसेस होता है, हम इसके बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे दोस्तों। पर इससे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो इसको एक बार सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं अपने एक्सेल सीट पे। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों हम आ गए हैं अपने एक्सेल सीट पे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा लोन का अमाउंट। तो आप जितना भी रुपए का लोन लेना चाहते हैं यहाँ पे उसका वैल्यू डाल देंगे। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं दोस्तों पाँच लाख रुपए। मान लीजिए आपको अपने होम को, घर को रिपेयर करने के लिए, रिनोवेट करने के लिए पाँच लाख रुपए चाहिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट नाइन परसेंट डाल देते हैं दोस्तों, नौ प्रतिशत के हिसाब से आप करेंगे। अब टेन्योर मान लीजिए आप इसको पाँच साल के लिए इसको लोन को लेना चाहते हैं, तो उस हिसाब से अगर हम देखेंगे दोस्तों कि पाँच लाख रुपए का होम लोन नौ प्रतिशत इंटरेस्ट के हिसाब से पाँच साल के लिए आपकी जो ई एम आई आ जाती है दोस्तों वो ten thousand three hundred seventy nine rupees आ जाती है। हम इस वैल्यू को एक बार यहाँ पे लिख लेते हैं दोस्तों, दस हज़ार तीन सौ और हो गया दोस्तों सेवेंटी नाइन रुपीज़। ये आपका आ गया ई एम आई दोस्तों। अब देखिए, अब ने पाँच लाख रुपए का होम लोन लिया पाँच साल के लिए, तो आपकी जो इंटरेस्ट आती है दोस्तों वो एक लाख अठारह हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये। दोनों को कुल मिला के आपको बैंक को देना होगा दोस्तों पाँच लाख प्लस एक हज़ार अठारह रुपये, छः लाख अठारह हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये। अब हमारा ये मोटिव है कि ये पूरा का पूरा पैसा को हम मिनिमाइज या फिर जीरो कैसे करें ताकि हमारा जो लोन है यानी कि दोस्तों हमारा जो घर है वो फ्री में रिपेयर हो जाए।
अब दोस्तों इसके लिए हम क्या करेंगे, ये भी आपने जो टेन्योर चुना है इसको हम दो से मल्टीप्लाई कर देंगे दोस्तों, यानी कि पाँच गुना दो, पाँच गुना दो होता है दोस्तों दस, यहाँ पे हम दस लेंगे दोस्तों। तो जैसे ही हम दस लिखेंगे ये जो ईएमआई है इसका वैल्यू घट जाएगा पर ये टोटल वैल्यू बढ़ जाएगा दोस्तों। एक बार हम आपको करके दिखाते हैं। देखिए पहले जो ईएमआई था वो था दोस्तों ten thousand three hundred seventy nine, अभी हो गया दोस्तों सिक्स थ्री थ्री फोर। इस वैल्यू को भी हम लिख देते हैं सिक्स थ्री थ्री फोर। यहाँ पे डिफरेंस कितना आ रहा है दोस्तों, लगभग चार हज़ार का यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है। पर यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं पहले जो आप एक लाख अठारह हज़ार का इंटरेस्ट पे कर रहे थे, अभी लगभग दो लाख पचास हज़ार पचपन हज़ार का इंटरेस्ट पे कर रहे हैं दोस्तों। अब यहाँ पे हमने बचत किया है दोस्तों चार हज़ार रुपये। तो अगर हम कुछ ऐसा करें कि ये जो दस साल में आप ये लोन पे कर रहे हैं साढ़े सात लाख रुपए का इंटरेस्ट को मिला के, दस साल में यहाँ पे जो हमने चार हज़ार रुपये की बचत की, उसी पैसे से अगर हम साढ़े सात लाख रुपए जोड़ देते हैं तो हमको बैंक को देना है साढ़े सात लाख रुपए और हमें बैंक से मिलेगा साढ़े सात लाख रुपए। तो हमारे हाथ से गया साढ़े सात लाख और हमें मिला साढ़े सात लाख, तो ये प्लस माइनस कैंसिल हो गया, हमारा जो घर को हमने रिपेयर किया है वो फ्री में रिपेयर हो जाएगा दोस्तों। तो उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, हम हम हेल्प लेंगे फिक्स्ड डिपॉजिट का। देखिए दोस्तों जो फिक्स्ड डिपॉजिट होता है वो one of the best deposit होता है, पूरा सिक्योर्ड डिपॉजिट, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने यहाँ पे ग्रो का ऐप का सहारा लेंगे। देखिए इसका एस आई पी कैलकुलेटर है। देखिए दोस्तों जो फिक्स्ड डिपॉजिट में हम हर साल जो जो हमने हर महीने चार चार हज़ार रुपये का बचत कर रहे थे, उसी बचत को यहाँ पे फिक्स्ड डिपॉजिट डालेंगे। हर महीने में एक फिक्स फिक्स्ड डिपॉजिट दस साल के लिए। फिक्स्ड डिपॉजिट का जो रेट ऑफ रिटर्न हम यहाँ पे सात प्रतिशत मान के चलते हैं दोस्तों दस साल के लिए, यानी कि हर महीने चार चार हज़ार रुपये आप फिक्स्ड डिपॉजिट कर रहे हैं सात परसेंट के हिसाब से दस साल के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपको दस साल के बाद मिलेगा दोस्तों लगभग सात लाख रुपए। आपको बैंक को देना है दोस्तों साढ़े सात लाख रुपए और आपको मिल रहा है सात लाख रुपए। अब दोस्तों पर हमें चाहिए दोस्तों साढ़े सात लाख रुपए, पर अगर आप इसको सात लाख रुपए भी मिलता है दोस्तों तो आपने यहाँ पे बैंक से कितना लिया था दोस्तों, पाँच लाख रुपए का लोन दस साल के लिए। आपको बैंक के देना है साढ़े सात लाख रुपए और यहाँ पे जो आपने चार हज़ार रुपये सेव किया वहाँ से आपको मिल रहा है दोस्तों सात लाख रुपए, यानी कि पाँच लाख का लोन लेके आपने सिर्फ पचास हज़ार रुपये ही वापस करके दोस्तों अपना घर को पूरा रिनोवेट कर दिया दोस्तों। दोस्तों ये आइडिया आपको कैसा लगा आपको ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर आइडिया अच्छा लगे तो आप हमें हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर दोस्तों ये आपको समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियो को एक बार फिर से देखिए, आपको ज़रूर समझ में आ जाएगा। फिर भी अगर कुछ डाउट रहे तो आप हमें ज़रूर कमेंट कीजिए, हम जितना जल्दी हो सके आपको आंसर करने की कोशिश करेंगे। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद दोस्तों।